Hey guys, स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पे एक बार फिर से I know ये सुनने के लिए आपके कान पिछले काफी जादा टाइम से तरस गए होंगे Like पिछले एक देड़ मैने से मैंने चैनल के ओपर कोई भी वीडियो प्लोड नहीं किया था तो उसके लिए I'm really really sorry and इसका reason भी आप लोगों कुछ है यार पता ही होगा कि अभी आपको मालू में कि मेरे सर के उपर जहन दस भी के बोड्स हैं तो ये जो time है काफी pressure वाला होता है because तुम्हें बाकी लोग हैं उनकी भी expectation को fulfill करना पड़ेगा and तुम्हारा खुद का भी future तुम्हारे सामने है जो कि just तुम्हारी percentage पर depend करता है so like you have to work hard for it कोई भी चीज इतने जादा आसानी से नहीं मिल सकती है so हाँ उसी चीज के लिए जो मैं आपे मेहनत कर रहा था and अभी मेरे सार से थोड़ा सा pressure कम हुए because preboards अभी खतम हो गए है so like I will try कि मैं एक दो तीन वीडियो आखे अपलोड कर दूँ ताकि चैनल जो है मतलब डेड ना हो जाए completely थोड़ा बहुत तो active रहे and मेरे मूँ से अगर मतलब कुछ भी निकल जाए तो यार प्लीज प्लीज मुझे माफ कर देना इसने टाइम से कुछ शूट नहीं किया है कुछ भी नहीं किया है मैंने जस्ट अभी आया हूं बैटा हूं and record बटन मैंने चलू कर दिया तो जो भी मैं बोड रहा हूं प्लीज से उसको माफ करके सुन लो जब में बोड्स खतम हो जाएंगे उसके बाद मैं रेगुलर हो जाओंगा लेकुछ टाइम के लिए तो होँगा प्रॉपरली रेगुलर तो तब की घलतियों को तुम गलती बोल सकते हैं अभी थोड़ा सा माफ कर देना ठीक है तो अभी फाइनली आते हैं में वीडियो के उपर हमारे में कॉंटेंट के उपर इस वीडियो में मैं आपको किसी एक गेम के अरवे नहीं बताने वालूँ विकास इतने डाइम से तो मैं आपको कुछ मालूम ना चला हो इतने कुछ टाइम में आप उतने जादा अप्टु रहें आपको सब चीजे मालूम उन रहें तो वह मैं आपको बता देता हूं कि किन किन गेम कारे में हम लोग बात करने वाले हैं सो लाइक अभी जो मेरे माइंड में है वह पहला एपेक्स लेजेंस मॉबाइल उसका जो है एक ले टेस्ट ये का प्रेस कॉंफरेंस कुछ इंफर्मिशन आई है और उसके बाद हाँ फॉल गाइस मॉबाइल के वारे में भी कुछ हो सकता है तो बात करेंगे और किसी भी गेम की कोई बहुत ही जादा डिटेल्ड आपको न्यूज नहीं मिलने वाले एक जस्ट एक क्विक आपको जह समरी में आपको बता दू हैं Apex के related Apex के mobile version से related तो फैंस इस बार भी expect कर रहे थे कि भाई हमें कुछ सुनने को मिल जाए रिगार्डिंग ओपन बीटा की न्यूज या फिर कोई global launch की न्यूज बट यह वालों ने यहां पर थोड़ा बहुत भाव खाते हुए जादा कुछ तो रिवील नहीं किया बस इतना ही बता है कि हाँ अगले मार्च 2022 तक में Apex Legends Mobile का जो global version होगा वो release हो जाएगा जो कि एक बहुत ही common सी चीज है हमें पहले से obviously मालूम थी इस चीज को बताने का क्या point था उसके बीचे मुझे नहीं पता बठा यही चीज उन्होंने बताई है इसके लाओ कुछ खास तो उन्होंने और चीज रिविल नहीं किये बात रही open beta की तो देखो पता नहीं है नौंबर में भी आ सकता है नहीं तो फिर दिसंबर में भी आ सकता है वी बठा आगले साल के मार्च तक में जो कि अभी like 3-4 महीने बाद ही आ जाएगा तो जाधा टाइम आपको वेट नहीं कर सकता हूं बढ़ते हमारी अगले गेम के तरफ जो कि है वार्जो नॉबाइल तो रीसेंट लियार इसकी हमें एक प्रोफाइल देखने के लिए मिली है किसी एक चाइनीज एप स्टोर के उपर आइड़ों नो है कि फेक है या फिर यह रियल है विकॉस चाइनीज में लिग ह इस वीडियो में बता रहा हूं उसका नाम मुझे करेंडी नहीं पता है थोड़ा सा गन्फ्यूजिंग नाम था तो गेम का मैं गेम भी आपको दिखा दूँगा एंड उसका नाम भी स्क्रीन के ओपर आ रहा होगा इनकेस अगर आपको पता है इसके बारे में तो खेल लो और इनकेस मालो नहीं बता है तो इस गेम का नाम आ रहा होगा डिस्क्रिप्शन में लिंक भी मिल जाए का डिर्क प्ले स्टोर का तो वहां से जाके डाउनलोड करके खेल लेना गेम को अगे गेम काफी जादा सिमिलर है वार्जोन पीसी के लाइक है मैंने गेम प्ले देख मुबाइल की तो वैलोरेन मुबाइल की भी कुछ जॉब लिस्टिंग्स हमें रिसेंटली जहां देखने के लिए मिली है हमारे लिंके दिन पर यह न्यूज यार तुम कुछ तक सब्सक्राइब कर सकते हैं यह कोई फालतू की जॉब लिस्टिंग नहीं है लाइक जब गेम अल्रेडी डेवलप हो गया होता है तो उसके बाद जो कंपनी जॉब लिस्टिंग देती है वो थोड़ी सी फालतू होती है बट उससे पहले वो थोड़ी काम की ही जॉब लिस्टिंग्स अपलोड करती है एंड इस जॉब संग को देखके भी कुछ ऐसा ही मुझे पर्सनली लेकिन भाई, seriously, Valorant Mobile का जैसी first beta release होता है ना इंडिया में इंडिया में literally तभाही मच जाने वाली है because BGMI is not up, उसका उतना कोई craze नहीं रहा है and मैंने इतने टाइम में offline जाके like लोगों से देखा है, लोगों की राय जानी है and लोगों को Valorant Mobile का बहुत ही जादा तगड़ा वाला इंतजार है ये चीज़ मैं सही में बता रहा हूँ, ऐसा मैंने personally like लोगों से जाके offline में feedback लिया है कि भाई, तुमारा क्या सोचना है, तुमारा क्या सोचना है and everyone knows about Valorant Mobile के I don't know, उसका reason क्या हो सकता है, हो सकता है mortal वगारा की stream वो लोग देखते हो बट काफी लोगों को पता है तो इंडिया में तो ये गेम बहुत ही जादा एक अलगी level पर जाने वाला है so I hope कि जल्दी वो लोग release करें से और बाकि किसी और गेम के लिए मेरे मन में लाइक कोई hate वगरा नहीं है तो प्लीज ये मा सोचना की मैं value mobile को जादा प्यार करने लग गया हूं views के लिए भाई मैं offline पूरा अच्छे थे survey करके हूं पूरा अच्छे थे feedback लेके हूं इसलिए मैंने एक just आपको यहां पर opinion दिया है कि लोगों को क्या मानना है दिल्ली में, नियू देली में एंढ़ा इतनी ही मेरे पास कुछ news थी आप लोगों को बताने के लिए आप लोगों के साथ share करने के लिए कोई जादा तर्ड़कती भड़कती news तो यह नहीं है and sorry, yeah, follow guys mobile की भी कोई news कुछ special तो मैं correct नहीं कर पाया जो कि आप लोगों को सुना सकूँ तो उसकी बाद कभी हम किसी और वीडियो के अंदर कर लेंगे बाकि इस वीडियो के लिए बस इतना ही वीडियो थोड़ा सा लंबा खीज गया, मैं चाहता नहीं था कि मैं इतना वीडियो को आया लंबा खीज दूँ, बट जब मैं बोलना शुरू करता हूँ तो मैं क्या कितना बोल जाता हूँ, मुझे खुद को पता नहीं रहता है सो जादा ना बोल जाऊँ, इसलिए वीडियो को यहीं पर खतम कर देते हैं वीडियो कर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को डेफिनिटी लाइक करना, सब्स्राइब करना बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लेना, अगर मैं फ्यूचर में कभी जिन्दा होता हूँ फिर से तो आपको उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए एंड हाँ इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलूँगा मैं अब सभी से अपनी अगली वीडियो में पता नहीं कब, बट मिलूँगा जरूर, सो तब तक के लिए बाई बाई